हेलो दोस्तों, मैं मो०सर्फराज, मेरे YouTube channel E-Learning with Durgesh में आपका स्वागत है। हम भारत भूगोल सीरीज में हिमालय की उत्पत्ति को पढ़ चुके हैं। हिमालय की उत्पत्ति के बाद हमने हिमालय का विभाजन कर लिया, जिसमें हमने देखा कि हिमालय को चार भागों में रखा गया। सबसे उत्तर वाला भाग था ट्रांस हिमालय, उसके दक्षिण में महान हिमालय, महान हिमालय के दक्षिण में मध्य हिमालय या लघु हिमालय, और लघु हिमालय के दक्षिण में शिवालिक श्रेणी था। आज हम, जैसा कि हमने कल ट्रांस हिमालय को पूरी तरह पढ़ लिया था, उसमें जो भी एक दो छोटे पॉइंट होंगे, लास्ट में एक वीडियो होगा हिमालय का, उसमें सभी महत्वपूर्ण तथ्य आपको बता दिए जाएंगे। आज हम देखेंगे महान हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी। तो सबसे पहले हम देखेंगे महान हिमालय को। महान हिमालय महान हिमालय महान हिमालय को कई नामों से जाना जाता है, जैसे उसे महान हिमालय, हिमाद्री श्रेणी, मुख्य हिमालय और आंतरिक हिमालय के नाम से उसे जाना जाता है। जो हिमालय श्रेणी है यह केवल यहाँ से लेकर यहाँ तक विस्तृत नहीं है, अर्थात जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक विस्तृत नहीं है। हिमालय पश्चिम में दक्षिण की तरफ, अर्थात हिमालय जम्मू कश्मीर के बाद पश्चिम में दक्षिण की तरफ अर्थात पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तरफ घूम जाती है, और पूर्व में नामचा बरवा के पास से यह दक्षिण की तरफ मुड़ती है और भारत के अन्य राज्यों में कई नामों से जाना जाता है, और यह जब म्यांमार में प्रवेश करती है तो उसका नाम चेंज हो जाता है। तो चलिए हम देखते हैं कि इसे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, म्यांमार में किस नामों से जाना जाता है। हिमालय जब पश्चिम में दक्षिण की तरफ मुड़ता है तो उसे पाकिस्तान में सुलेमान श्रेणी के नाम से और अफगानिस्तान में हिंदुकुश पर्वत के नाम से जाना जाता है। जैसा कि मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं, पाकिस्तान में इसे सुलेमान पाकिस्तान में इसे सुलेमान के नाम से जाना जाता है और अफगानिस्तान में इसे हिंदुकुश के नाम से जाना जाता है। हिंदुकुश पर्वत का वर्णन जब हम इतिहास पढ़ेंगे तो उसमें हिंदुकुश पर्वत का वर्णन मिलता है। चलिए हम आगे देखते हैं। ये हो गया पश्चिम में जब हिमालय मुड़ता है दक्षिण की तरफ तो पाकिस्तान में सुलेमान के नाम से और अफगानिस्तान में हिंदुकुश के नाम से जाना जाता है। जब यह नामचा बरवा के पास से दक्षिण की तरफ मुड़ता है तो म्यांमार में इसे अराकान योमा के नाम से जाना जाता है। म्यांमार में इसे अराकान योमा के नाम से जाना जाता है। अब हम ये हो गए इसके विस्तार, दक्षिण में मुड़ रहा है और पूर्व में, पश्चिम में दक्षिण की तरफ मुड़ रहा है और पूर्व में भी दक्षिण की तरफ मुड़ रहा है। अब हम आगे देखते हैं कि महान हिमालय। अब हम महान हिमालय पे चर्चा करेंगे। महान हिमालय की लंबाई कितना है, औसत ऊंचाई कितनी है, चौड़ाई कितना है। तो महान हिमालय को पहली बात कई नामों से जाना जाता है। जैसे हमने आपको बताया, महान हिमालय को महान हिमालय, हिमाद्रि श्रेणी, मुख्य हिमालय, आंतरिक हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो महान हिमालय का विस्तार पश्चिम में सिंधु नदी से लेकर, पश्चिम में हमने कल आपको बताया था कि लद्दाख और जास्कर से बीच सिंधु नदी प्रवाहित होती है। तो महान हिमालय पश्चिम में सिंधु नदी से लेकर पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी तक, पश्चिम में सिंधु नदी, वहां पे सिंधु नदी सिंधु गाज बनाता है, और पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र का नाम वहां पे दिहांग होता है, तो वहां पे दिहांग गाज का निर्माण करता है। पश्चिम से पूर्व की लंबाई हिमालय की, महान हिमालय की चौबीस सौ किलोमीटर है। इसकी लंबाई पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व महान हिमालय की लंबाई चौबीस सौ किलोमीटर है। चौबीस सौ, कहीं कहीं आपको पच्चीस सौ किलोमीटर मिलेगा, चौबीस सौ या पच्चीस सौ किलोमीटर। यदि हम इसके चौड़ाई की बात करें, महान हिमालय की चौड़ाई की बात करें, तो इसकी चौड़ाई एक औसत पच्चीस किलोमीटर। महान हिमालय की औसत चौड़ाई, महान हिमालय की औसत चौड़ाई पच्चीस किलोमीटर होता है। आप हमें एक प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए कि पूरे हिमालय पूरे हिमालय की चौड़ाई कितनी है। औसत भी आप बता सकते हैं और पूरा एग्जैक्ट भी बता सकते हैं। कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर आप जरूर दें। तो महान हिमालय की चौड़ाई पच्चीस किलोमीटर है। चौड़ाई पच्चीस किलोमीटर, लंबाई लगभग चौबीस सौ से पच्चीस किलोमीटर। वो चौबीस सौ है, ये केवल पच्चीस है। ये चौड़ाई की बात कर रहा हूं। लंबाई हम ऐसे नापेंगे और चौड़ाई को हम ऐसे नापते हैं, तो लंबाई ज्यादा है और चौड़ाई कम है। अब इसकी हम औसत ऊंचाई की बात कर लेते हैं। तो महान हिमालय का जो औसत ऊंचाई है, अभी महान हिमालय की बात कर रहे हैं, महान हिमालय का औसत ऊंचाई छह हजार मीटर मापा जाता है। छह हजार मीटर इसकी औसत ऊंचाई छह हजार मीटर है। औसत ऊंचाई से तात्पर्य है कि इसमें बहुत सारे बहुत बड़े बड़े भी पर्वत हैं, कुछ उनसे छोटे हैं, तो दोनों का एवरेज हम निकाल लेते हैं तो उसका जो आंसर आता है वह छह हजार आता है। आपको बहुत सारी किताबों में इकसठ सौ किलोमीटर भी मिलेगा, इकसठ सौ सॉरी इकसठ सौ मीटर, तो ये भी सही है समथिंग छह हजार मीटर या इकसठ सौ मीटर। ये हो गया महान हिमालय की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई की बात। अब हम कुछ इसके बारे में, इसकी विशेषता के बारे में कुछ और बात करते हैं। तो महान हिमालय महान हिमालय जो यहाँ पे जास्कर श्रेणी है, जास्कर श्रेणी उत्तर पश्चिम उत्तर पश्चिम में जो जास्कर श्रेणी है यह महान हिमालय से बहुत सटा हुआ है। यह माना जाता है कि यह इसी का भाग है, अर्थात जास्कर श्रेणी और महाहिमालय या हिमाद्री हिमालय एक दोनों का विस्तार है। अब इस प्रकार देखें तो इस श्रेणी में, मतलब महान हिमालय श्रेणी में सात हजार मीटर, लगभग सात किलोमीटर ऊंचाई के चालीस चोटियां पाई जाती है। महान हिमालय में सात हजार मीटर की ऊंचाई से अधिक चालीस चोटियां पाई जाती है, जिसमें से हम कुछ महत्वपूर्ण जो एग्जाम में उनकी लंबाई पूछी जाती है, उनकी ऊंचाई, ये उसकी हाइट कितनी है, उसको देख लेंगे। तो हम जानते हैं विश्व की सबसे लंबी, विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो सबको ये आंसर बच्चे बच्चों को मालूम है कि माउंट एवरेस्ट। तो हम देखेंगे माउंट एवरेस्ट, जैसे ये हमने आपको यहाँ दर्शाया हुआ है माउंट एवरेस्ट, तो ये अभी हम इसके बाद की ये बात है, इसे हम बाद में पढ़ेंगे, पहले इधर देखते हैं माउंट एवरेस्ट। अगर हम माउंट एवरेस्ट की बात करें तो इसकी ऊंचाई आठ हजार आठ सौ अड़तालीस, कहीं कहीं अब पचास मिल रहा है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, अर्थात यह लगभग नौ किलोमीटर से कुछ कम है, नौ किलोमीटर से कुछ कम है। तो यह हो गया सबसे ऊंचा चोटी। अब क्रम पूछता है कि पांच या चार सबसे ऊंची चोटियों का नाम बताइए हिमालय के, तो एक ये हो गया माउंट एवरेस्ट जिसकी ऊंचाई आठ हजार आठ सौ अड़तालीस है। अब माउंट एवरेस्ट से भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि माउंट एवरेस्ट को वर्ल्ड लेवल पे हम माउंट एवरेस्ट जानते हैं, और इसी को हम नेपाल में नेपाल में माउंट एवरेस्ट को लोग सागर माथा के नाम से जानते हैं। यह पूछा जाता है कि माउंट एवरेस्ट को किस नाम से जाना जाता है नेपाल में, तो नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार तिब्बत में माउंट एवरेस्ट को चोलो लुंगमा, मैं दोनों लिख दे रहा हूं, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा, नेपाल में क्या कहते हैं? सागर माथा। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा और तिब्बत, तिब्बत की राजधानी लासा है, तो तिब्बत में इसे चोलो लुंगमा या लंगमा, चोलो लंगमा या लुंगमा, कई अलग नाम मिलते हैं। तो तिब्बत में चोलो लुंगमा और नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। इसकी ऊंचाई आठ हजार आठ सौ अड़तालीस या आठ हजार आठ सौ पचास मीटर है। हम आगे बढ़ते हैं तो सबसे ऊंची चोटी हो गई माउंट एवरेस्ट। हिमालय की दूसरी सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करें तो वो है कंचनजंगा। हाँ, माउंट एवरेस्ट पूरी तरह नेपाल में है, जो माउंट एवरेस्ट पर्वत है वह पूरी तरह नेपाल में है। दूसरे स्थान पे आता है कंचनजंगा।
कंचनजंगा पर्वत। तो कंचनजंगा पर्वत की जो ऊंचाई है वह है पचासी सौ अंठानवे किलोमीटर, सॉरी पचासी सौ अंठानवे मीटर, पचासी सौ अंठानवे मीटर। सभी ऊंचाई मीटर में होगा, अगर गलती से किलोमीटर निकल जाए तो आप समझिए सभी ऊंचाई मीटर में है। कंचनजंगा की ऊंचाई पचासी सौ अंठानवे मीटर है। अब आपके मन में यह प्रश्न जरूर होगा कि इससे भी ऊंची एक चोटी हिमालय की है, केटू गॉडविन ऑस्टिन, जो पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, जिसकी ऊंचाई छियासी सौ ग्यारह किलोमीटर है। लेकिन हम हिमालय की बात कर रहे हैं, वह ट्रांस हिमालय है। ट्रांस हिमालय का निर्माण हिमालय के पहले हुआ था। ट्रांस हिमालय का निर्माण हिमालय से पहले हुआ था, हिमालय बाद में बना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसलिए ट्रांस हिमालय को हिमालय में नहीं शामिल करते। वह अगर हम विश्व की बात करेंगे, विश्व की सबसे ऊंची चोटियों की बात करेंगे तो कंचनजंगा के ऊपर केटू का नाम आएगा, फिर कंचनजंगा होगा। लेकिन हम हिमालय की सर्वोच्च चोटियों की बात कर रहे हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि केटू को जब हम वर्ल्ड लेवल में देखेंगे तब वो दूसरे स्थान पे आएगा। अगर हम हिमालय की हिमालय में ऊंची चोटियों की बात करेंगे तो उसका नाम नहीं लिया जाएगा, तब कंचनजंगा दूसरे स्थान पे होगा। अब देखते हैं हम तीसरे नंबर पे कौन सा पर्वत श्रेणी है। तो तीसरे स्थान पे मकालू, हिमालय की एक चोटी है मकालू। मकालू जो मकालू है उसकी ऊंचाई चौरासी सौ इक्यासी मीटर है, एट फोर एट वन, आठ हजार चार सौ इक्यासी मीटर इसकी ऊंचाई है मकालू। और चौथे स्थान पे, पहले स्थान पे हो गया माउंट एवरेस्ट, दूसरे पे कंचनजंगा, तीसरे पे मकालू और चौथे स्थान पे है धौलागिरी। धौलागिरी माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, माउंट एवरेस्ट नेपाल में, कंचनजंगा सिक्किम और नेपाल की बॉर्डर पे अर्थात सिक्किम भारत में है, मकालू भी नेपाल में है और धौलागिरी भी नेपाल में है। धौलागिरी की ऊंचाई इक्यासी सौ बहत्तर मीटर है। तो ये हो गए हिमालय के चार सबसे ऊंचे चोटी, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू और धौलागिरी। आप जब नोट्स बनाइएगा तो यहाँ लिखिएगा सबसे ऊंची पर्वत, फिर उसकी ऊंचाई मीटर में, फिर क्षेत्र में स्थित है। तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में, कंचनजंगा सिक्किम में, मकालू नेपाल में और धौलागिरी नेपाल में। अब हम आगे बढ़ते हैं।
ये हो गया हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो कंचनजंगा है। देखिए कंचनजंगा, देखिए यहाँ पे सिक्किम, ये सिक्किम हमारा एक राज्य है भारत का, सिक्किम। सिक्किम की सिक्किम और नेपाल के बॉर्डर पर ही कंचनजंगा पर्वत चोटी है। तो सिक्किम में जो कंचनजंगा है इसके पूर्व में, कंचनजंगा पर्वत के पूर्व में तीस्ता नदी, कंचनजंगा पर्वत के मान लीजिए ये अगर कंचनजंगा पर्वत है, इसके पूर्व में तीस्ता नदी, तीस्ता नदी प्रवाहित होती है और इसके पश्चिम में तामूर नदी प्रवाहित होती है। इधर से तामूर नदी। ये प्रश्न पूछा जाता है कि कंचनजंगा के पूर्व में कौन सी नदी या पश्चिम में कौन सी नदी है, तो कंचनजंगा के पूर्व में तीस्ता नदी और कंचनजंगा के पश्चिम में तामूर नदी है। अब हम आगे देखते हैं, अब हम आगे देखते हैं और पर्वतों के बारे में। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे चोटियां दिख रही होंगी जो काले कलर से हमने दर्शाया हुआ है। हिमालय के सबसे पश्चिम में जहां से हिमालय भारत में शुरू होता है वहां पे नंगा पर्वत है जिसकी ऊंचाई इक्यासी सौ छब्बीस मीटर है, जिसकी ऊंचाई इक्यासी सौ छब्बीस मीटर है। और जहां से यह भारत के दक्षिण की तरफ मुड़ता है अर्थात म्यांमार की तरफ मुड़ता है, वहां पे एक नामचा बरवा पर्वत श्रेणी है या चोटी है जिसकी ऊंचाई सतहत्तर सौ अट्ठावन मीटर है। हमने सभी जितने भी मापक है सब लिख दिया है, सत्तर सतहत्तर सौ अट्ठावन मीटर इसकी ऊंचाई है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कंचनजंगा है, इसके ऊपर मकालू है, मकालू के पश्चिम में एवरेस्ट है और एवरेस्ट के पश्चिम में मसालू है। यह क्रम पूछा जाता है कि पश्चिम से पूर्व, इधर देखिए इधर पूर्व है, यहाँ पे पूर्व है, ये इधर पश्चिम है, तो पश्चिम से पूर्व चोटियों का क्रम क्या होता है, पश्चिम से पूर्व चोटियों का क्रम या पूर्व से पश्चिम। तो हम देखेंगे सबसे पूर्व में है नामचा बरवा, नामचा बरवा के बाद देखिए कंचनजंगा है, कंचनजंगा के पश्चिम में है मकालू, मकालू के पश्चिम में है एवरेस्ट और एवरेस्ट के पश्चिम में है मसालू। एक प्रश्न यह पूछता है कि एवरेस्ट के पूर्व में कौन सा पर्वत है या एवरेस्ट के पश्चिम में, तो याद रखिएगा एवरेस्ट के पूर्व में अर्थात एवरेस्ट के ईस्ट साइड में मकालू है और वेस्ट साइड में मसालू है। यह क्रम याद रखिएगा, नामचा बरवा, कंचनजंगा, मकालू, एवरेस्ट, मसालू। मसालू के पश्चिम में अन्नपूर्णा है, अन्नपूर्णा के पश्चिम में धौलागिरी है। उसके बाद ये सब नेपाल में है, सभी पर्वत श्रेणियां कंचनजंगा को छोड़कर सभी नेपाल में है। फिर यहाँ देखिए दो पर्वत श्रेणियां है जो है नंदा देवी और बंदरपुछ, यह है उत्तराखंड में। यह महान हिमालय की ऊंची चोटियां हैं।
उत्तराखंड में नंदा देवी, देखिए ये ये आया ना, ये उत्तराखंड में नंदा देवी और एक बंदरपूंछ, ये दो श्रेणी है, अन्नपूर्णा। तो यह क्रम आपको याद करना है कि किसके बाद किसका स्थान आता है। पूर्व से पूछेगा फिर भी, पश्चिम से पूछेगा फिर भी, आप इसे अपने नोट्स में चित्र सहित बनाइए। ये जितने भी पर्वत श्रेणियां हैं ये अधिक ऊंचाई पे होती हैं। महान हिमालय की जितनी भी पर्वत श्रेणियां होती है वह काफी ऊंचाई पे होता है। हम जानते हैं कि जब हम ऊंचाई में ऊपर की तरफ जाते हैं तो तापमान कम होने लगता है। तापमान कम होने से इस सभी श्रेणियों पे, चोटियों पे, इन सभी चोटियों पे बर्फ जमा रहता है। इसीलिए महान हिमालय से निकलने वाली जितनी भी नदियां हैं वह सदाबहानी होती हैं, वो कभी नहीं सूखती हैं। वहां पे ग्लेशियर होता है। हम दर्रा और ग्लेशियर का एक अलग चैप्टर पढ़ेंगे जिसमें हम देखेंगे किस पर्वत पे कौन सा ग्लेशियर पाया जाता है और किस ग्लेशियर से कौन सी नदी निकलती है। तो ये हो गए कुछ पर्वत श्रेणी और ये हो गया हमारा महान हिमालय। अब एक प्रश्न पूछता है कि कुछ नाम ऐसे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, यह किस राज्य में है? तो जहां से बहुत जटिल होता है वह है उत्तराखंड। तो हम आपको उत्तराखंड के कुछ पर्वतों के नाम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, आप उसको लिख लीजिए। जैसे नंदा देवी, नंदा देवी पर्वत श्रेणी, उसके बाद त्रिशूल पर्वत श्रेणी, बंदरपुछ पर्वत श्रेणी, देखिए त्रिशूल हो गया, बंदरपुछ हो गया, बद्रीनाथ हो गया, कामेट हो गया। नंदा देवी, त्रिशूल, कामेट, बद्रीनाथ, बहुत सारी पर्वत श्रेणियां हैं जो उत्तराखंड में है। नंदा देवी यहाँ दिखाई दिया गया है, बंदरपूंछ, उसके बाद त्रिशूल, बद्रीनाथ और कामेट, ये सभी पर्वत श्रेणियां कहाँ पे हैं? चोटियां, ये सभी चोटियां हैं हमारे उत्तराखंड में। उत्तराखंड सन दो हज़ार में उत्तर प्रदेश से अलग हो गया था। यहाँ पे आपका महान हिमालय लगभग लगभग खत्म हो गया। अब हम चलते हैं लघु या मध्य हिमालय पे। तो हम देखते हैं लघु या मध्य हिमालय, लघु या मध्य, इसे दो नामों से जाना जाता है, लघु या मध्य हिमालय। अब हम लघु या मध्य हिमालय पे बात करेंगे तो लघु और मध्य हिमालय की हम लंबाई चौड़ाई जो एक आवश्यक है इसको जानना ही है। तो इसकी जो ऊंचाई है, इसकी ऊंचाई सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर है। इसकी एवरेज सैंतीस सौ मीटर से पैंतालीस सौ मीटर इसकी औसत ऊंचाई है। अगर हम ऊंचाई की बात कर रहे हैं तो इसकी ऊंचाई है सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर, यह इसकी ऊंचाई हो गई। यदि हम इसकी चौड़ाई की बात करें तो यह महान हिमालय से ज्यादा चौड़ा है। इसकी चौड़ाई पचास किलोमीटर है। इसकी चौड़ाई अगर हम बात करेंगे चौड़ाई, तो इसकी चौड़ाई कितनी है? पचास किलोमीटर।
ऊंचाई पैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर, चौड़ाई पचास किलोमीटर। ये हो गया लघु और मध्य हिमालय की ऊंचाई और चौड़ाई। जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं कि रेड कलर से महान हिमालय को दर्शाया गया है, ग्रीन कलर से लघु या मध्य हिमालय को दर्शाया गया है और ब्लू कलर से शिवालिक श्रेणी को दर्शाया गया है। तो जो देख रहे हैं कि ये एक सेंटर में लगातार पर्वत श्रेणी है, लेकिन जो मध्य या लघु हिमालय वह कई भागों में, कि एक भाग, दो, तीन, चार, कई श्रेणियों में टूटा हुआ है, कई भागों में है। तो इनके नाम क्या क्या है, कौन सी श्रेणी कहाँ पाई जाती है, तो चलिए हम उसको देख लेते हैं और उनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातों को जान लेते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पे है देखिए, सबसे उत्तर पश्चिम में, सबसे उत्तर पश्चिम में है हमारा है पीर पंजाल श्रेणी। लघु हिमालय में ही है पीर पंजाल श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी या पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। तो हम देखेंगे पीर पंजाल के बारे में, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं पीर पंजाल। अब हम पीर पंजाल की बात करेंगे तो जो पीर पंजाल श्रेणी है यह पूरी तरह से जम्मू कश्मीर में है। पीर पंजाल श्रेणी जम्मू और कश्मीर में है, पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर में है। इसके और आगे बढ़ेंगे तो पीर पंजाल के बाद नंबर आता है हिमाचल प्रदेश में। जो हिमाचल प्रदेश में पर्वत श्रेणी है उसे हम धौलाधर श्रेणी के नाम से जानते हैं। पीर पंजाल के बाद धौलाधर, धौलाधर श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी, धौलाधर श्रेणी। धौलाधर श्रेणी के बाद उत्तराखंड में एक श्रेणी है जिसे हम मसूरी श्रेणी के नाम से जानते हैं। लघु या मध्य हिमालय की यह तीनों श्रेणियां भारत में है। लघु या मध्य हिमालय की यह तीनों श्रेणियां भारत में है, जिसमें पीर पंजाल जम्मू कश्मीर में, धौलाधर हिमाचल प्रदेश में और मसूरी यह उत्तराखंड में। इसके बाद दो पर्वत श्रेणियां आपको नेपाल में दिख रही है। इन दोनों में एक श्रेणी जो यहाँ पे है, मसूरी के बाद वाली जो श्रेणी है उसे हम महाभारत श्रेणी के नाम से जानते हैं। इसके बाद आता है महाभारत श्रेणी, महाभारत श्रेणी और महाभारत श्रेणी के बाद नागा टीबा, नागा टीबा श्रेणी है, नागा टीबा श्रेणी। तो ये पांच पर्वत श्रेणियां हो गई लघु या मध्य हिमालय की। यह लगातार एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है, ये कई भागों में है। तो पीर पंजाल श्रेणी, धौलाधर श्रेणी, मसूरी श्रेणी, महाभारत महाभारत श्रेणी और नागा टीबा श्रेणी, ये दोनों श्रेणियां नेपाल में है, तीन भारत में है, एक जम्मू कश्मीर में, एक हिमाचल प्रदेश में और एक उत्तराखंड में। अब हम देखते हैं, अब हम इन पांचों का, इन पांचों में से जो इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज है, बातें हैं, उन्हें हम कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले हम बात करेंगे पीर पंजाल श्रेणी की। जो पीर पंजाल श्रेणी है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये पीर पंजाल श्रेणी है। पीर पंजाल श्रेणी जो है वह पूरी तरह जम्मू एंड कश्मीर है भैया। पीर पंजाल श्रेणी के उत्तर में, पीर पंजाल श्रेणी के उत्तर में श्रीनगर एक शहर जान, बहुत जम्मू एंड कश्मीर हम पढ़ते हैं लेकिन ये एक नहीं है, ये दो शहर है, जम्मू अलग है और कश्मीर अलग है। उसमें एक नाम आता है श्रीनगर। तो श्रीनगर क्या है, उसकी राजधानी है, जम्मू कश्मीर की राजधानी क्या है? श्रीनगर, जो कहां पे है? पीर पंजाल श्रेणी के उत्तर में है। पीर पंजाल श्रेणी के उत्तर में श्रीनगर नामक शहर है और पीर पंजाल के दक्षिण में जम्मू नामक शहर है। उत्तर में अगर ये पीर पंजाल श्रेणी है तो इसके उत्तर में यहाँ पे श्रीनगर है और इसके दक्षिण में क्या है? जम्मू है। अब जम्मू नाम आ गया तो जम्मू में बहुत ही प्रसिद्ध एक मंदिर है जिसे वैष्णो माता मंदिर के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? वैष्णो माता मंदिर के नाम से जाना जाता है, जो कहाँ पे है? वह पूरी तरह जम्मू और कश्मीर में है। जम्मू से श्रीनगर, ये जम्मू है, ऊपर श्रीनगर है। जम्मू से श्रीनगर जाने के लिए बीच में पर्वत पड़ जाएगा तो सुरंग होता है जिसे हम दर्रा कहते हैं, दर्रा। तो बनिहाल दर्रा है, दर्रा का चैप्टर अलग होगा, हम दर्रा वाले चैप्टर में दर्रा को पढ़ेंगे। अभी हम यहाँ पे केवल पर्वत को पढ़ रहे हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर से श्रीनगर जाने के लिए बनिहाल दर्रे का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए ये हमारा महान हिमालय हो गया, वहां पे आपको कम समझ में आ रहा होगा, हम नीचे देखते हैं वही सेम चीज जैसे हम देख रहे हैं। ये हमारा गया महान हिमालय, ये हमारा हो गया महान हिमालय। और महान हिमालय के दक्षिण में देखिए यहाँ हमने दिखाया एक श्रेणी जिसे हम क्या कहते हैं पीर पंजाल श्रेणी, फिर हमने दिखाया धौलाधर श्रेणी, धौलाधर श्रेणी, फिर हमने दिखाया यहाँ पे मसूरी श्रेणी। अब देखिए, अब यहाँ पे आपको और अच्छे समझाता हूँ। यहाँ पे हमारा हो गया श्रीनगर और इधर हो गया हमारा जम्मू कश्मीर। पीर पंजाल के उत्तर में श्रीनगर, दक्षिण में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में ही क्या है, वैष्णो माता मंदिर है, ट्रेनें जाती है कटरा तक, वहां से भी जाना पड़ता है बस से। उसके बाद अगर हमें जम्मू से श्रीनगर जाना होगा तो हमें बनिहाल दर्रे से होकर ही गुजरना पड़ता है। ये हो गई कुछ महत्वपूर्ण बातें। अब ये हमारा हो गया महान हिमालय, ये हमारा हो गया महान हिमालय, ये हमारा महान हिमालय हो गया, ये हमारा लघु हिमालय हो गया। महान हिमालय और लघु हिमालय, तो इन दोनों के बीच, दो पर्वतों के बीच घाटी पाई जाती है।
दो पर्वतों के बीच घाटी पाई जाती है, बहुत जो बहुत ही सुंदर होता है, उसका दृश्य बहुत सुहाना और लुभावना होता है। घाटियों में रहने का मजा ही अलग होता है। तो यहाँ पे घाटी पाई जाती है। देखिए अगर ऐसा दिखाया जाए तो यहाँ पे घाटी पाई जाती है। इस घाटी को हम कश्मीर घाटी के नाम से जानते हैं। पीर पंजाल और महान हिमालय के बीच एक घाटी पाई जाती है जिसे हम कश्मीर घाटी के नाम से जानते हैं। तो का, कश्मीर घाटी कहाँ है? पीर पंजाल और महान हिमालय के मध्य में कौन सी घाटी है? कश्मीर घाटी है। इन घाटियों में बहुत ही मुलायम घासें पाई जाती है जो देखने में बहुत ही सुंदर होता है। इन्हें जम्मू और कश्मीर में कुछ नामों से जाना जाता है। स्थानीय भाषा में इसे सोनमर्ग और गुलमर्ग, यहाँ पे मैं लिख रहा हूं देखिए, सोनमर्ग और गुलमर्ग। इन घाटियों में कुछ घासें पाई जाती हैं जिन्हें सोनमर्ग और गुलमर्ग से नाम से जाना जाता है। ये घासें और जगह भी पाई जाती है लेकिन उसका नाम दूसरा होगा। कश्मीर घाटी में इसका नाम सोनमर्ग और गुलमर्ग है। यहीं पे हम जानते हैं एक मीठे पानी की झील है, वुलर झील और डल झील, दो झीलें हैं। ये दोनों झील यहाँ पे श्रीनगर में है, यहाँ पे है, यहाँ पे ये दोनों झीलें जो हैं ये श्रीनगर में है। डल झील और वुलर झील कहाँ पे है? श्रीनगर में है। तो पीर पंजाल श्रेणी से इतनी बातें हो गई। इसके उत्तर में कौन सा शहर है, दक्षिण में कौन सा है, वैष्णो मंदिर कहाँ है, डच झील कहाँ है, वुलर झील कहाँ है, कौन सी घाटी है और कौन सी घासें वहां पाई जाती है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश में स्थित जो हिमालय की मध्य हिमालय की एक श्रेणी है जिसे हम धौलाधर के नाम से जानते हैं। तो धौलाधर श्रेणी पे हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, धौलाधर श्रेणी पर ही हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, ये देखिए यहाँ पे ये क्या है, ये शिमला है जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, बहुत ही सुंदर शहर है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला कहाँ पे है? धौलाधर श्रेणी पर ही स्थित है। धौलाधर में कुछ पर्यटक स्थल है जहां पे लोग घूमने जाते हैं, अपनी छुट्टियां मनाने जाते हैं, जिसे हम नाम जानते हैं, बहुत होता है, नाम आता है क्या, मनाली। लोग की लोगों की शादी होती है, सब निकल जाते हैं मनाली, जिनके पास पैसे होते हैं वो चले जाते हैं मनाली। उसके बाद डलहौजी, डलहौजी नामक शहर, मनाली, शिमला, ये सब सभी शहर कहाँ पे हैं? ये ये धौलाधर श्रेणी अर्थात हिमाचल प्रदेश में है। तो ये हमारा हो गया धौलाधर श्रेणी। अब हम आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं मसूरी की। मसूरी जो कि उत्तराखंड में है। मसूरी देखिए यहाँ पे है उत्तराखंड में।
मसूरी कहाँ है? उत्तराखंड में है। मसूरी उत्तराखंड में मध्य हिमालय की एक श्रेणी है, जहां पे भी बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। जैसे मसूरी, मसूरी खुद ही एक शहर है। रानीखेत, रानीखेत ये नाम आपको सुना सुना लग रहा होगा। एक मूवी है आमिर खान की, राजा हिंदुस्तानी, उस मूवी में वहां का सीन दिखाया गया है, बहुत ही सुंदर सीन है। रानीखेत के आगे ताल, नैनीताल, बहुत जानते लोग, बहुत घूमने जाते हैं, नैनीताल, पिंडसर, अर्थात मसूरी, रानीखेत, नैनीताल और पिंडसर, ये सभी मसूरी श्रेणी में स्थित हैं। उसके आसपास के ये शहर हैं जो पूरी तरह उत्तराखंड में है। अब हम देख रहे थे कि महान हिमालय और पीर पंजाल के बीच में कश्मीर घाटी है। इसी तरह महान हिमालय और धौलाधर, महान हिमालय और धौलाधर के बीच में कुल्लू और कांगड़ा की घाटी पाई जाती है। ये बहुत सुंदर घाटी है। जैसे यहाँ पे एक घाटी है, उसी तरह यहाँ पर भी एक घाटी है, दो पर्वतों के बीच के क्षेत्र कहते हैं घाटी है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है कुल्लू और कांगड़ा, कुल्लू और कांगड़ा की घाटी। तो कुल्लू और कांगड़ा की घाटी कहाँ पर है? तो कुल्लू कांगड़ा की घाटी धौलाधर श्रेणी और महान हिमालय के मध्य स्थित है। तो ये हमारा हो गया तीनों श्रेणी, धौलाधर, पीर पंजाल हो गया, धौलाधर हो गया और मसूरी हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमारा है महाभारत श्रेणी जो नेपाल में है, उसके आगे है नागा टीबा। तो इन दोनों के बीच में एक घाटी पाई जाती है जिसे हम काठमांडू घाटी के नाम से जानते हैं। यहाँ पे एक घाटी पाई जाती है जिसे हम काठमांडू घाटी काठमांडू घाटी के नाम से जानते हैं। अब हम इसके आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे सिक्किम में मध्य हिमालय और महान हिमालय के बीच में एक घाटी पाई जाती है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक घाटी पाई जाती है जिसे हम चुंबी घाटी के नाम से जानते हैं। किस घाटी के नाम से? चुंबी, चुंबी, चुंबी घाटी के नाम से हम जानते हैं। जिस प्रकार यहां पे पीर पंजाल और महान हिमालय के बीच सोनमर्ग और गुलमर्ग घासें पाई जाती हैं, उसी प्रकार ही उत्तराखंड में भी घासें पाई जाती हैं, जिन्हें हम किस नाम से जानते हैं? बुग्याल और पयाल। बुग्याल और पयाल वहां पे भी घासें पाई जाती हैं, घाटियों में भी घासें पाई जाती हैं जो मुलायम होती है, जिन्हें बुग्याल और पयाल के नाम से जानते हैं। जितनी बातें मैं बोल रहा हूं आप उसे लाइन टू लाइन नोट्स में लिखते चलिए। हमारा और आपसे ये वादा हुआ है कि प्रतियोगी परीक्षाओं में पचानवे परसेंटेज क्वेश्चन भारत भूगोल से जो मैं पढ़ाऊंगा आऊंगा आएगा, और ये वादा बरकरार रहेगा।
आपको हमारे ऊपर विश्वास है और हमें आपके ऊपर। हम आज नहीं तो कल जरूर सफल होंगे। ये कहावत है या एक बहुत ही अच्छी लाइन है कि हम एक दिन में नहीं, हम एक दिन में नहीं लेकिन एक दिन जरूर सफल होंगे। चलिए, हमारा क्या हो गया, महान हिमालय हो गया, लघु हिमालय हो गया। अब हम आते हैं शिवालिक की बात करते हैं। जो शिवालिक श्रेणी की बात करते हैं, शिवालिक श्रेणी जो हिमालय की सबसे दक्षिणतम श्रेणी है, जिसका निर्माण सबसे बाद में हुआ। तो चलिए देख, अब हम शिवालिक की बात करते हैं। जो शिवालिक श्रेणी है, इसका जो स्वतंत्र अस्तित्व है, यह इसका निर्माण बहुत ही बाद में हुआ है। यह यहां से आपको दिख रहा है ब्लू कलर से शुरू हुआ है, लेकिन यह कोसी नदी, कोसी नदी तक इसका स्वतंत्र अस्तित्व दिखता है। बाद में यह जाकर महान महान हिमालय के दक्षिण में जो लघु या हिमालय है या मध्य हिमालय है, उसमें सम्मिलित हो जाता है, उसमें मिल जाता है। फिर आगे जाकर यह अरुणाचल प्रदेश में अलग अलग श्रेणियों के रूप में निकलता है, जो शिवालिक के ही भाग है, जिसे हम अभी पढ़ेंगे। उसका नाम क्या क्या है। सबसे पहले हम इसकी ऊंचाई, चौड़ाई, लंबाई की बात कर लेते हैं। तो इसकी चौड़ाई दस, इसकी चौड़ाई अगर हम बात करते हैं, इसकी चौड़ाई दस किलोमीटर से लेकर पचास किलोमीटर तक है। कहीं पे दस किलोमीटर है तो कहीं पे पचास किलोमीटर है। अगर हम चौड़ाई की बात करें तो इसकी चौड़ाई दस किलोमीटर से लेकर पचास किलोमीटर तक है। इसकी चौड़ाई दस किलोमीटर से लेकर पचास किलोमीटर तक है। यदि हम इसके ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई नौ सौ मीटर से लेकर बारह सौ मीटर तक है। इसकी ऊंचाई अधिक नहीं है। इसकी ऊंचाई नौ सौ से ले नौ सौ किलोमीटर से लेकर नौ सौ मीटर से लेकर बारह सौ मीटर तक है। जिस प्रकार मध्य हिमालय और महान हिमालय के बीच घाटियां पाई जाती थी, उसी प्रकार लघु हिमालय और शिवालिक के बीच उत्तराखंड में यहाँ पे यहाँ पे देखिए, ये है हमारा ना मसूरी जो उत्तराखंड में था, तो मसूरी और शिवालिक श्रेणी के बीच में भी घाटियां पाई जाती है, जिन्हें वहां पे दून और द्वार, दून की घाटी और द्वार की घाटी, वहां पे दून के नाम से बहुत ही प्रचलित है। देहरादून है, बहुत सारे नाम दून से ही है। तो दून की घाटी, दून घाटी और द्वार घाटी, ये दो घाटियां कहाँ है? शिवालिक और मध्य लघु हिमालय के बीच में यह दोनों घाटियां हैं। तो ये हमारा हो गया शिवालिक श्रेणी। हम हिमालय को पूरी तरह पढ़ चुके हैं। अब हम इसके आगे अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि एक विद्वान है सिडनी बुराड, जिन्होंने हिमालय का विभाजन नदियों के आधार पर किया है, उसको हम पढ़ेंगे। यहाँ पे हमने एक बात छोड़ दिया। यहाँ पे देखिए चार पर्वत श्रेणियां आपको दिख रही है, एक, दो, तीन और चार। ये चारों जो श्रेणियां हैं यह शिवालिक के ही भाग है, जिसे हम डफला, डफला, मीरी, अबोर और मिसमी। डफला, मीरी, अबोर, मिसमी। देखिए एक दो तीन चार, वहां भी क्रम लिखा हुआ है एक दो तीन चार, उसी प्रकार यहाँ भी क्रम है डफला, मीरी, अबोर, मिसमी। इसे याद करेंगे। सबसे पश्चिम में कौन सा है? डफला है। सबसे पूर्व में कौन सा है? मिसमी है। पूछा जाता है कि मिसमी पहाड़ी किस राज्य में है, तो मिसमी पहाड़ी अरुणाचल प्रदेश में है। देखिए यहां से भी एक पर्वत श्रेणी नीचे मुड़ जा रहा है, तो यहाँ पे भी आपको एक दो तीन चार अलग अलग स्वतंत्र है। देखिए यहाँ पे ये हमारा हो गया एक दो तीन और चार, ये चार पर्वत श्रेणियां हैं। इनको अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे उत्तराखंड में डफला, मीरी, अबोर, मिसमी है, उसी प्रकार और राज्य जैसे वहां पे हमें मालूम है कि मिजोरम है, मणिपुर है, नागालैंड है और अरुणाचल प्रदेश है। तो अरुणाचल प्रदेश में अरुणाचल प्रदेश में इस पर्वत को पटकाई बुम, क्या? पटकाई बुम, पटकाई बुम के नाम से नंबर एक पे है पटकाई बुम। अरुणाचल प्रदेश में पटकाई बुम के नाम से जानते हैं। मणिपुर में, मिजोरम में मिजोरम और नागालैंड। नागालैंड में हम इसे नागा पर्वत के नाम से जानते हैं, नागा के नाम से। मिजोरम में मिजो पहाड़ी के नाम जानते हैं और मणिपुर में मणि पहाड़ी के नाम से जानते हैं। अरुणाचल प्रदेश में पटकाई बुम, मणिपुर को मणिपुर के नाम से, मिजोरम में मिजो के नाम से और नागा में नागा पर्वत के नाम से इसे हम जानते हैं। देखिए अरुणाचल प्रदेश में इसे पटकाई बुम, मणिपुर में मणि नहीं, यहाँ पे गलती हो गई, मणिपुर में लैमा टोल के नाम से ये जाना जाता है। मणिपुर में लैमा टोल, लैमा टोल, मणिपुर में लैमा टोल, मिजोरम में मिजो और नागा में नागा पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे पूरी तरह से हिमालय खत्म हो गया। अब हम आगे पढ़ेंगे, एक विद्वान है सिडनी बुराड, उनके आधार पे, नदियों के आधार पे हिमालय के विभाजन बहुत ही सरल होगा। उसी के साथ हम पढ़ लेंगे हिमालय के महत्वपूर्ण ग्लेशियर और दर्रे। फिर उसके बाद एक वीडियो होगा जो एग्जाम में हिमालय से प्रश्न पूछे जाते हैं, किताबों में बहुत कम मिलते हैं, उसे हम पढ़ा देंगे। और हमारे संस्थान की जो नोट्स है, जो नोट्स आपको मिलेंगे, जो पी डी एफ फाइल आपको मिलेगी, वो हमारे टेलीग्राम अकाउंट है, हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। उसे ज्वाइन करने के लिए आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें बिना स्पेस के आप डालिए दुर्गेश सर, बिना स्पेस के दुर्गेश सर डालिए, वहां पे आपको E-Learning With Durgesh channel आएगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको हमारे द्वारा या हमारी संस्था के द्वारा भेजे जाने वाले नोट्स मिलते रहें। और हमारी संस्था द्वारा पांच फरवरी से उत्तर प्रदेश लोअर सबऑर्डिनेट की जो है ये लोअर की वैकेंसी है पी सी एस की, जो पांच फरवरी से हमारे संस्था में शुरुआत उसकी हो जाएगी। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों बैच है। आप उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे उससे संबंधित जो जानकारी है उसे भेज दिया गया होगा या भेज दिया जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए और इसे आप शेयर कर दीजिए। जो भी इच्छुक विद्यार्थी हैं वो इस उसे ज्वाइन कर ले। और मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो thank you, जय हिंद, जय भारत।